अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम Doctor shan है। आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि ये वीडियो किस मकसद के लिए बनाई जा रही है। तो ये वीडियो ख़ास तौर पर मेरे foreign medical graduates भाइयों और बहनों के लिए है जो NRE step 1 में अपेयर होने जा रहे हैं और वो अपनी तैयारी बगैर किसी academy के अपने घर बैठकर या हाउस जॉब के दौरान कर रहे हैं। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि कोई भी इम्पोर्टेंट पॉइंट मिस ना हो जाए।
तो दोस्तों सबसे पहले मैं रिकमेंड करूंगा फ़र्स्ट एड, क्योंकि ऑलमोस्ट NRE step 1 में 70 से 80% जो है वो फ़र्स्ट एड कवर कर रही होती है। चूँकि मैंने भी अपनी तैयारी बगैर किसी academy के की थी तो मैंने सबसे पहले फ़र्स्ट एड को ही फॉलो किया था। Trust me, this is one of the best book I ever seen. मज़े की बात यह है कि सिर्फ NRE step 1 में ही नहीं बल्कि आप जब FCPS step 1 की तैयारी करते हैं उसमें भी ये अहम किरदार अदा करती है। इसकी खूबी ये भी है कि इसमें से डायरेक्ट लाइनें उठाई जाती है एग्ज़ाम में। मुद्दे की बात यही है कि मैंने भी फ़र्स्ट एड जो है वो फॉलो की थी और मैं स्ट्रॉन्गली रिकमेंड करूँगा कि आप लोग भी फ़र्स्ट एड ही फॉलो करें, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा इस चीज़ से।
अच्छा, ये तो थ्योरी की बात थी। कोई भी एग्ज़ाम पास करना हो तो उसके लिए ज़रूरी है उसके पास पेपर देखना। तो पास पेपर के लिए बहुत सारे सोर्सेज मौजूद हैं, जैसा कि जोया सीरीज़ हो गया, मेडिकोल और एक डॉक्टर आसिफ हैं उनकी पीपीटीज़। अगर मैं अपना बताऊँ तो मैंने मेडिकोल की सब्सक्रिप्शन ली थी। अच्छा, मेडिकोल की मुझे अच्छी बात ये लगी थी कि इसमें जब हम प्रैक्टिस कर रहे होते हैं ना तो इसके आंसर शो नहीं होते, जो भी क्वेश्चन होता है ना उसका आंसर नहीं नीचे लगा होता, तो यकीन करो पेपर की फीलिंग आती है इसमें। और साथ हम जो भी क्वेश्चन इसका दिया होता है उसकी एक्सप्लेनेशन भी दी होती है, तो अच्छी खासी समझ लग जाती है इस चीज़ से। बाकी आप लोगों को जो भी सोर्स अच्छा लगता है आप उसी से कर लें, ये ज़रूरी नहीं है कि पास पेपर जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ मेडिकोल से किए जाएँ। अच्छा दोस्तों, एक बात ज़रूर याद रखना, अगर आप सिर्फ और सिर्फ थ्योरी करते रहोगे और जो क्वेश्चन है उनकी प्रैक्टिस नहीं करोगे तो आपके लिए एग्ज़ाम पास करना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप पहले जो है थ्योरी करें और साथ में जो पास पेपर हैं उन पर प्रैक्टिस करें।
अच्छा तो दोस्तों तीसरे नंबर पे जो प्लैब के 1700 एम सी क्यूज़ हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कभी कभार मैंने एग्ज़ाम में ऐसा देखा है कि जो पूरे का पूरा क्वेश्चन जो है प्लैब का वो कॉपी पेस्ट किया होता है वहाँ पर, तो इस चीज़ से आप अंदाज़ा कर लें कि ये कितने इंपॉर्टेंट है। तो आप लोगों ने इस चीज़ को भी ज़रूर करना है, बिल्कुल इस चीज़ को छोड़ना नहीं है, ठीक है। और बाकी जो है आपके बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट जो है वो इनसे बिल्डअप होंगे अगर आप लोग ये एम सी क्यूज़ कर लेते हैं तो, trust me. Last but not least, अगर आप बी आर एस फिजियो जो है उसके सारे चैप्टर कर ले तो बहुत ज़बरदस्त बात हो जाएगी, क्योंकि ये बहुत ज़बरदस्त बुक है। हाँ, अगर किसी वजह से आप पूरे चैप्टर नहीं कर पाते तो इसके एंड पे एक्सरसाइज होती है हर चैप्टर के एंड पे, तो आप उसमें जो एम सी क्यूज़ दिए होते हैं तकरीबन 20-25 एम सी क्यूज़ हर एक्सरसाइज के पीछे हैं, तो अगर आप समझ कर वो भी कर लेते हैं ना तो इस चीज़ का भी आपको काफ़ी एडवांटेज हो जाएगा। हाँ, और बाकी न्यूरो को बड़े अच्छे तरीके से करना, क्योंकि इस दफ़ा न्यूरो ने हमें बहुत टफ टाइम दिया था, तो न्यूरो अच्छे से कर लेना। और बाकी जो है हर किसी का अपना अपना तरीका होता है एग्ज़ाम की प्रिपरेशन का, तो जैसे अच्छा लगता है किसी को वो कर सकता है उस तरह। तो इंशाल्लाह जो चीज़ मैंने आपको बताई है ना, अगर आप लोग वो कर लेंगे ना तो आप फेल कभी नहीं होंगे। अच्छा, उसके बाद अगर आप लोग चाहते हैं कि जो पेपर है उसके अंदर टाइम मैनेजमेंट और पेपर को अटैम्प्ट कैसे करना है, तो उसके लिए आप कमेंट करें तो मैं उसके लिए एक न्यू वीडियो लाऊंगा। अगर आपको मेरा ये कंटेंट अच्छा लगा है तो मेरी वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी फ़ायदा हो कि किस तरह एग्ज़ाम जो है वो कहाँ से प्रिपेयर करना है और किस तरह प्रिपेयर करना है। और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलती है। चलो मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।